जय हिंद। आज इस वीडियो में हम लोग Tilak venture Share के बारे में बात करेंगे। इस शेयर में एक बार फिर से आज lower circuit लग गया है। बड़ी उम्मीद थी कि एक इस बार जब lower circuit टूटता है तो हो सकता है कि अपने इस जो हाई लगाया था चौवन रुपये चार पैसा को उसको ब्रेक करते हुए नजर आए, ताकि जो लोग भी तीस रुपये से ऊपर चालीस या पचास रुपये पर खरीदे तो उनको प्रॉफिट हो। लेकिन ऐसा नहीं हुआ और आज एक बार फिर lower circuit लग गया। तो इस वीडियो में मेनली हम लोग यही जानने का प्रयास करेंगे कि किस कारण से इसमें lower circuit लगा है, कब इसका lower circuit अब ब्रेक होगा, ताकि हम लोग को एक बार फिर से प्रॉफिट होते हुए दिखाई दे। आइए एक एक चीज़ जानते हैं इस वीडियो में विस्तार से। Tilak Ventures Share लिमिटेड, देखिए यह फाइनेंस सेक्टर की कंपनी हम लोग जानते हैं। इसका मार्केट का भी तीन सौ इक्यानवे करोड़ है, मतलब ठीक ठाक है। पेनी स्टॉक से काफ़ी ऊपर की यह कंपनी है। शेयर प्राइस है तीस रुपया चार पैसा, यहीं पर आज इसका lower circuit लगा है। यह पिछली बार हाई लगाया था चौवन रुपया चार पैसा, यहाँ पर पिछली बार इसका lower circuit लगा था। जब lower circuit लगा तो इस, यह lower circuit काफ़ी लंबा चला। जब पिछली बार lower circuit लगा था और अब ब्रेक हुआ जब lower circuit, तो अपर सर्किट के साथ ही ब्रेक हुआ। अपर सर्किट शेयर में लगा और शेयर का प्राइस ऊपर बढ़ने लगा। ऊपर बढ़ते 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 यहाँ तक आया था आज, और यहाँ पर फिर lower circuit लग गया। जब पिछली बार lower circuit ब्रेक हुआ था तो मैंने कहा था कि शेयर का प्राइस बहुत मुश्किल से अपने इस हाई को तोड़ते हुए नजर आएगा। तो मैंने कहा था कि अगर शेयर का प्राइस तीस रुपये के आसपास आता है तो आप बेचकर निकल जाइएगा। तो जिन लोगों ने भी इस शेयर को तीस रुपये से नीचे बाईस तेईस रुपये के आसपास खरीदा था वो बेचकर यहाँ पर निकल गए, उनको तो प्रॉफिट हो गया। लेकिन सवाल है कि जो लोग तीस रुपये से ऊपर, मैं खुद सैंतीस रुपये पर इसको बाई किया हूँ इस शेयर को, और बहुत लोग चालीस रुपये पचास रुपये पर भी बाई किए होंगे, तो वो अब क्या करें, वो तो फंस गए। और आज भी आप देखेंगे तो इस शेयर में सत्रह सत्रह पॉइंट तीस लाख के आसपास सेल ऑर्डर लगा है। तो जब तक इस कंपनी के शेयर में सेल ऑर्डर ज़्यादा लगेगा, lower circuit लगने के चांसेज हैं। तो अब हम लोग बात करते हैं कि आखिर इसका अब lower circuit कब ब्रेक होते हुए दिखाई देगा। देखिए इसके दो प्रमुख सपोर्ट हैं, एक है बाईस रुपये उनसठ पैसा और एक है बाईस सॉरी एक है पच्चीस रुपये उनसठ पैसा और एक है बाईस रुपये नब्बे पैसा। बहुत उम्मीद है कि इस शेयर का प्राइस अभी lower circuit लगा है तो नीचे आ रहा है, नीचे आते आते पच्चीस रुपये उनसठ पैसा तक जैसे आएगा lower circuit ब्रेक हो जाएगा। दूसरा, अगर पच्चीस रुपये उनसठ पैसा पर lower circuit नहीं ब्रेक होता है तो बाईस रुपये नब्बे पैसा तक पूरी पूरी गारंटी तो नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा संभावना है कि बाईस रुपये नब्बे पैसा तक इसका lower circuit ब्रेक हो जाएगा। उसके बाद शेयर का प्राइस ऊपर जाने लगेगा। अगर यहाँ तक भी इसका lower circuit ब्रेक नहीं होता है और इसका शेयर का प्राइस बीस रुपये से नीचे आता है, तब बहुत ही कठिन परीक्षा होने वाली है इसके शेयर होल्डर्स के लिए जो लोग तीस रुपये से ऊपर इसको बाई किए हैं। क्योंकि अगर इसका शेयर का प्राइस lower circuit में बीस रुपये से नीचे आता है तब इसकी प्रबल संभावना है कि शेयर का प्राइस और नीचे जाएगा और काफ़ी नीचे चला जाएगा, तब इसको ऊपर उठने में काफ़ी ज़्यादा समय लग सकता है। तो ऐसी स्थिति में उन लोगों को जो तीस रुपये से ऊपर बाई किए हैं उनको क्या करना चाहिए, उनको होल्ड करना चाहिए और वेट करना चाहिए। ऐसे भी lower circuit लगा है तो बेच तो सकते नहीं है, होल्ड ही कीजिएगा। और मैं आपसे कहता हूँ मेरे दोस्त, आप मार्केट में कमाने आए हैं तो पैनिक सेलिंग तो बिल्कुल मत कीजिए। अरे कभी ना कभी तो ऊपर आएगा ना यार, तो जब ऊपर आएगा तो बेच कर निकल जाएंगे। लेकिन ध्यान रखिए, शेयर को जो भी आप बाई किए हैं उसको कभी निगेटिव में नहीं बेचना है। जब भी बेचना है प्रॉफिट में बेचना है, चाहे हम कुछ दिन वेट करेंगे, एक साल दो साल चार साल, लेकिन प्रॉफिट में ही बेचेंगे।
तो आई होप मैं जो समझाना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल कंटेंट लेकर आते रहता हूँ। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।